हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो सिर्फ यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ के करीब अवेलेबल है दोस्तों, और इसके आज यहाँ पर क्वार्टर वन के रिजल्ट भी आए हैं। और मैं बात कर रहा हूँ ESAF small finance bank के बारे में। इसके रिजल्ट में कंपनी का प्रॉफिट, इनकम एंड एनपीए कैसे रहे वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एनपीए दोस्तों बैंकिंग स्टॉक के एक बहुत ही बड़े, अ, क्वालिटी वाला फैक्टर रहता है जिसे चेक करना चाहिए कि बैंकिंग कंपनी के जो एनपीए होते हैं वो कैसे चल रहे हैं। एनपीए कम होना हर वक्त अच्छा रहता है, एनपीए बढ़ना हर वक्त दोस्तों कंपनी के लिए नुकसानदायक रहता है। तो हम सभी चीज़ें इस वीडियो में यहाँ पर हम देखेंगे। तो अभी काफ़ी निवेशक के कमेंट भी थे कि सर ESAF यहाँ पर small finance bank जो है इसका स्टॉक काफ़ी समय से क्यों गिरावट में है, तो मुझे लगता है कि इस वीडियो में आप देखने के बाद में समझ जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। कोई बड़े अनाउंसमेंट कंपनी ने नहीं किए, डायरेक्टली मैं आपको रिजल्ट से रिलेटेड चीज़ें बताऊंगा और सभी जो फिगर्स है यहाँ पर बताए गए हैं वो इन यहाँ पर लैक्स में हैं। तो दोस्तों कंपनी का हम इनकम देख लेते हैं। पिछले साल ESAF small finance bank ने कमाया था 99,178 दोस्तों लैक्स का इनकम, जो यहाँ पर बढ़कर one lakh thirteen thousand seven hundred seventy four हो गया। तो एक बड़ी इंप्रूवमेंट इनकम में दिखाई दी ईयरली बेसिस पर, बट क्वार्टरली देखिए one lakh fifteen thousand one hundred eighty four से इनकम घटकर one lakh thirteen thousand seven hundred seventy four हुआ, यानी कि थोड़ा माइनर सा कंपनी का इनकम क्वार्टरली बेसिस पर हमें डाउन देखने को मिला है। तो दोस्तों अभी ये इनकम का तो हो गया, बट प्रॉफिट का मामला क्या है और कंपनी कैसे प्रॉफिट कमा रही है तो भी आपको बता देता हूँ। प्रॉफिट आफ्टर the हम यहाँ पर टैक्सेस वगैरह के बाद में जो फॉर the period रहता है उसको देखते हैं। पिछले साल ESAF small finance bank अपने रिजल्ट में twelve thousand nine hundred ninety six sorry यहाँ पर जो लैक्स में कमा रही थी नेट प्रॉफिट, वो यहाँ पर क्या हो गया है, घटकर six thousand two hundred seventy seven हो गया। यानी कंपनी का जो नेट परफॉर्मेंस है नेट प्रॉफिट वाला वो लैक्स में देखिए घटते हुए नजर आया है और काफ़ी तेज़ी से आधा प्रॉफिट हुआ ईयरली बेसिस पर। बट क्वार्टरली देखेंगे तो 4,335 लाख से नेट प्रॉफिट बढ़कर 6,277 हुआ, यानी कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस डाउन है बट क्वार्टरली अच्छा खासा इंप्रूवमेंट वाला है प्रॉफिट का। अब एनपीए की बारी, एनपीए दोस्तों दो प्रकार के रहते हैं, एनपीए रेशो में आपको देखने को मिलेगा, gross NPA and net NPA होते हैं। और इसमें आप देख सकते हो कि एनपीए का प्रदर्शन हर वक्त इस कंपनी के अंदर हमें बढ़ते हुए नजर आया है। मैं यहाँ पर आपको फिगर बता रहा हूँ, उसको थोड़ा आप यहाँ पर कंपेयर करना। 23,761 से ये एनपीए बढ़ गए, कितने हो गए 1,24,211। तो कितनी बड़ी यहाँ पर जो तेज़ी दोस्तों एनपीए में देखने को मिल रही है, यानी कि इसका जो पैसा लोगों को दिया जा रहा है उनसे वसूल नहीं हो रहा है या वो दे नहीं रहे हैं। एनपीए का यही मतलब होता है कि हम जो ब्याज पर पैसे देते हैं वो यहाँ पर रिटर्न नहीं हो रहे हैं और उससे एनपीए घोषित करना पड़ता है जब नहीं आ रहे हैं तो। तो यही चीज़ें कंपनी के अंदर देखने को मिली है। और दोस्तों ये पहले मैंने आपको क्या बताया, ग्रॉस एनपीए बताया। उसके बाद में अगर नेट जो एनपीए आप देखेंगे तो वो भी देखिए ग्यारह हज़ार पाँच सौ इकसठ से बढ़कर अट्ठावन हज़ार तीन सौ यहाँ पर उनासी हो गए हैं। तो इतनी बड़ी यहाँ पर एनपीए की जो ग्रोथ इस कंपनी में दिखाई आपको देगी। तो ये चीज़ें आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप समझ पाए। और चाहे तो आप परसेंटेज वाइज भी देखिए 1.65 से एनपीए 6 पॉइंट कितना तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो इस कंपनी के अंदर यही फैक्टर है दोस्तों कि एनपीए बढ़ना इस कंपनी के लिए डेंजरस रहता है, क्योंकि कोई भी बैंक अगर पैसा दे रही है तो उसे वसूल कर कर कमाई करने का काम उनका होता है। तो यहाँ पर ये दिखाई नहीं दे रहा है, इसी का इम्पैक्ट हमें स्टॉक प्राइस पर भी दिखाई दे रहा है। मैं अभी वो भी बात करूँगा आपको। यहाँ पर आप जो ESAF small finance company का जो शेयर देखेंगे तो आपको इक्यावन रुपये से लेकर पचास के बीच में देखने को मिलेगा। और काफ़ी समय से दोस्तों इस स्टॉक ने एक जो इसके पहले रिजल्ट आए थे क्वार्टर फोर के, उसके बाद में कंपनी के रिजल्ट जो वो क्वार्टर फोर के ख़राब आए, फिर इसने प्रदर्शन यहाँ पर दिखाना स्टार्ट किया और देखिए आज कहाँ पर है। ये अस्सी रुपये पर था और अस्सी से अभी यहाँ पर देखिए पर शेयर पर तीस तीस रुपए का लॉस बोले तो बहुत बड़ा लॉस है दोस्तों। लॉस बोले तो यहाँ पर गिरावट यहाँ पर दिखाई दे रही है, बोले तो हर किसी के पोर्टफोलियो में वो माइनस में ही फिगर देखने को मिलता है। अभी वो लास्ट डिसीजन तो निवेशक के रहेंगे। खास कर कर आप देखिए दोस्तों कि जो रिटेल इन्वेस्टर है वो ऐसे कंपनी में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट होता है क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा आती है। मैं आपको बार-बार कहता हूँ कि पैसे भले ही देर से इन्वेस्ट कीजिए किसी कंपनी में, बट उसको ठोक बजाकर अच्छे तरीके से फंडामेंटल देखा कीजिए, क्योंकि पैसा हमारा बार-बार आता नहीं है और इन्वेस्ट करना हमारा काम ज़रूर है अच्छे कंपनियों में, बट कंपनी के फंडामेंटल भी देखना चाहिए। तो अभी यहाँ पर मैं आपको और कुछ पॉइंट बताता हूँ। कंपनी के जो यहाँ पर रेवेन्यू में या कंपनी का जो इनकम जिसे हम कहते हैं वो बढ़ रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं, बट प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए नहीं। देखिए ये पिछले क्वार्टर के दोस्तों कंपैरिजन वाले फिगर्स है और अभी तो उससे भी यहाँ पर कंपनी ने परफॉर्मेंस क्वार्टरली बेसिस पर तो दिखाया, बट ईयरली उतना खास प्रॉफिट वगैरह नहीं दिखा पाई। और अभी ESAF small finance bank के अंदर आप देखिए कि क्या हुआ है कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर का स्टेक कांस्टेंट है, बट दोस्तों इसमें बात क्या देखने को मिली कि पब्लिक देख लीजिए 25% से 27% पर आ गए और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो थे वो 10% से 8 पर आ गए, 8 या 9% के करीब आ गए। तो उन्होंने स्टेक बेचा और खरीदा किसने, तो ये पब्लिक ने। और पब्लिक में भी आपको बहुत से कुछ बड़े निवेशक देखने को मिलेंगे। मुथूट फाइनेंस इस कंपनी के पास भी यहाँ पर शेयर्स इस कंपनी के है, तो ये भी चीज़ें याद रखिए। आई होप आप समझ रहे हैं। और इसका यहाँ पर फाइनेंसिंग का जो बिजनेस है वो ठीक तरीके से है ज़रूर, बट कंपनी उसके अंदर इम्प्रूवमेंट नहीं दिखा पा रही है, इस बात को आप नोटिस कर कर चलना। और आप यहाँ पर इसके चार्ट पैटर्न को भी देख सकते हैं, कोई यहाँ पर खास ग्रोथ भी नहीं है और कोई बड़े रिटर्न भी और इसने कमा कर नहीं दिए। तो आई होप दोस्तों आप समझ गए। ये काफ़ी रिटेल इन्वेस्टर के मुझे कमेंट थे, इसलिए मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए। Thank you.